तो गाइज लास्ट टाइम हमने जो है एक वीडियो बनाया था जिसमें आपको जो है हमने एक battery indicator दिखाया था, उसमें हमने जो है आपको एक सिंगल lithium battery आपको जो है उसमें चेक करके दिखाई थी कि आप जो है किस तरह से पता कर सकते हैं कि आपकी जो battery है lithium battery जो आती है वो आपकी battery फुल चार्ज है, कम चार्ज है या फिर चार्ज नहीं है। तो आप जो है इस मॉड्यूल को यूज में ले सकते हैं। वहीं पे गाइज काफी सारे भाइयों का ये सवाल आया कि भाई अगर हमें जो है ये मॉड्यूल हमें 12 वोल्ट में यूज़ करना हो या फिर 9 वोल्ट में यूज़ करना हो या फिर उससे ज़्यादा वोल्ट में अगर यूज़ करना है तो क्या ये यूज़ हो पाएगा या फिर नहीं हो पाएगा। और साथ ही साथ यहाँ पे जो है इसमें ये भी रिक्वायरमेंट रहती है कि आपने जो है थ्री पॉइंट सेवन वोल्ट की battery लगाई है तो आपको इसमें जो है कनेक्शन चेंज करने पड़ेंगे। क्या क्या चीज़ें चेंज होगी काफ़ी सारी डिटेल इस वीडियो में बताने वाला हूँ। वो भाई अगर वीडियो देख रहा है तो वीडियो एक छोटा सा लाइक कर दे, क्योंकि उस भाई का यहाँ पे डेफिनेटली इस मॉड्यूल में सॉल्यूशन मिलने वाला है। और वो भाई जो है एक बड़ा मॉड्यूल परचेज कर रहे थे इस चीज़ के लिए, तो अब आपको जो है बड़ा मॉड्यूल परचेज करने की जरूरत यहाँ पे नहीं पड़ने वाली है। अब आप डायरेक्टली जो है यहाँ पे अपना battery को कनेक्ट करो और 12 वोल्ट की हो या फिर 9 वोल्ट की हो या फिर 24 वोल्ट की हो तो डायरेक्टली आप जो है उसको यूज में ले सकते हैं। अब मैं बताता हूँ आखिर इसमें जो है क्या-क्या इसमें फीचर्स दिए हुए हैं। इस मॉड्यूल के अंदर में अगर मैं इसमें बैक साइड करता हूँ तो बैक साइड में आपको जो है यहाँ पे काफ़ी सारे यहाँ पे जो है कंपोनेंट्स लगे हुए दिखाई देते हैं। तो वहीं आपको जो है इसमें यहाँ पे मैं थोड़ा सा जूम करता हूँ, देन आपको प्रॉपरली दिखाई देगा। ठीक है, अभी यहाँ पे आपको जो है पूरा प्रॉपरली दिखाई दे रहा होगा S one, S two, S three, S four, F, S five और ये एस एट तक है टोटल। ठीक है, अब यहाँ पे जो है एस वन में इसको जो है यहाँ पे पिन को सोर्ट किया गया है, मतलब यहाँ पे आप देख सकते हैं जो एस टू है उसमें आपको जो है दो पॉइंट मिल रहे हैं, लेकिन वो पॉइंट एक दूसरे से ज्वाइंट यहाँ पे नहीं है। वहीं एस वन को हम देख रहे हैं तो दोनों के दोनों एक साथ एक दो, दूसरे के साथ में सोर्ट किए गए हैं जान पूछकर। ठीक है, अब मैं बताता हूँ आखिर आपको अगर इसमें दो सेल कैलकुलेट करने हैं, मतलब दो सेल अगर आपके सीरीज में लगे हुए हैं, बेसिकली गाइज ये जो है ना सीरीज होने वाली है। देखो मैं आपको पूरा प्रोसेस समझाता हूँ किस तरह से इसमें जो ये काम करेगा। देखो मैंने इसको जूम आउट कर दिया। अब मान लीजिए आपके पास एक ये सिंगल battery है, ओके, ये सिंगल battery है और आप जो है इसकी वोल्टेज को या फिर इसको जो है आप देखना चाह रहे हैं कि ये battery आपकी जो है कितनी चार्ज है, तो आप जो है डायरेक्टली आप इस मॉड्यूल में कुछ नहीं करेंगे, यहाँ पे अपने जो है कनेक्शन करो battery के, प्लस में प्लस और, और माइनस में माइनस, वन मिनट, हाँ प्लस में प्लस और माइनस में माइनस लगाने के बाद आपको जो है यहाँ पे ये इंडिकेट कर देगा, जैसे कि मैं अभी यहाँ पे आपको दिखाता हूँ। सो ये रही हमारी battery और इसमें हमने जो है होल्डर लगाया हुआ है एक, और देन मैं जो है इसको एक बार क्या करता हूँ, थोड़ा सा ब्लर हो रहा है, हाँ, देन मैं अभी जो है इसको एक बार कनेक्ट यहाँ पे कर लेता हूँ। सो मैंने इसको माइनस को माइनस से कनेक्ट कर दिया, देन यहाँ पे इसको मैं यहाँ से इसमें जो है कनेक्ट यहाँ पे कर देता हूँ। अभी यहाँ पे आप गाइस देख सकते हैं इसमें जो हमारा battery जो indicator है यहाँ पे चारों के चारों जो है इसमें पॉइंट्स जहाँ पे इसके जो है सेल्स हैं वो यहाँ पे चारों के चारों ग्लो हो रहे हैं। तो इसका मतलब हमारी जो battery है बाईस सौ एम एच की यहाँ पे फुल चार्ज है। ठीक है, अभी मैं इसको हटा देता हूँ यहाँ पे। और अब अगर आपको जो है गाइस इसमें दो सेल लगाने हो, जैसे मान लीजिए आपके ये दो सेल हैं, ठीक है, मतलब दो सीरीज हैं और आपने जो है ये इस तरह से लगा रखे हैं, सीरीज में सेल लगा रखे हैं आपने। यहाँ से आपकी जो है ये टोटल अभी 3.7 वोल्ट है, तो 3.7 वोल्ट तो आपकी जो है यहाँ पे ये लगभग 7.4 वोल्ट के समथिंग में आपकी जो battery है ये बन गई मान लीजिए, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे अब आपको जो है ये कैलकुलेट करनी है, तो आप कैलकुलेट किस तरीके से करेंगे। अब आपको क्या करना है, दो सेल लगाए आपने, तो आपको ये जो मॉड्यूल है इस मॉड्यूल को लेके आना है। उसके बाद आपको जो है ये जो यहाँ पे पॉइंट शॉर्ट किया गया है, एक मिनट, ये जो पॉइंट शॉर्ट किया गया है इस पॉइंट को यहाँ पे जो है इसको क्लियर कर दो, मतलब यहाँ पे जो है इसको हटा के इसको जो है सिंगल सिंगल रहने दो, जिस तरीके से यहाँ पे पॉइंट पड़े हुए हैं। अब जैसे कि आपने एस टू सीरीज मतलब दो सेल आपने जो है ये इस तरह के दो सेल आपने लगाए हुए हैं इसमें, अगर आप इन दोनों को डायरेक्टली चलाओगे, एस वन में आपने जो है शॉर्ट किया हुआ है तो वो आपको जो है फुल ही दिखाएगा, लेकिन अगर आप एस टू में करेंगे तो सीरीज टू हो जाएगी, मतलब दो battery को ये जो है फिर यहाँ पे कैलकुलेट करना स्टार्ट करेगा। तो दूसरे एस टू को आपको शॉर्ट कर देना है। शॉर्ट होने के बाद आपका जो मॉड्यूल है फिर वो इन दोनों battery की कैपेसिटी बताएगा कि आखिर इन दोनों की जो है मतलब पूरी फुल चार्ज है, हाफ चार्ज है या फिर लो चार्ज है, जितनी भी है आपको पूरा यहाँ पे जो है ये फिर मॉड्यूल बताएगा, ठीक है। अब यहाँ पे वही अब आप देख लीजिए कि इसमें आपकी जो यहाँ पे तीन सेल लगे हुए हैं, मान लीजिए इस तरीके से आपके तीन सेल लगे हुए हैं, तीन सेलों को अगर आप इसमें फिर यहाँ पे कैलकुलेट करते हैं तो फिर आपको जो है एस थ्री पे आपको जो है इस पे सोर्ट करना पड़ेगा, एस टू को हटा के या फिर एस वन को हटा के आपको जो है एस थ्री पे फिर इन दोनों पॉइंट्स को सोर्ट कर दो। आप सोर्ट करने के पे क्या होगा कि आपकी जो battery indicator है फिर वो तीन सेल के लिए काम करेगा, ठीक है। मतलब ये जो ये जो मॉड्यूल है, मतलब ये वाला जो मॉड्यूल है, ये आपकी जो तीन battery है उनको डायरेक्टली यहाँ पे फिर ये जो है कैलकुलेट करना स्टार्ट कर देगा। उससे ये होगा आपका कि आपकी तीनों battery की कैपेसिटी ये जो है इसमें बताता रहेगा कि आखिर अभी जो battery है आपकी या फिर जो अभी जो भी आपने battery कनेक्ट की हुई है सीरीज में, वो उन तीनों के जो है सेल में परसेंटेज कितनी बाकी है, ठीक है। तो वो इसमें आपको जो है डायरेक्टली बता देगा, तो उससे आपका जो सोल्यूशन यहाँ पे हो जाएगा। वहीं अगर आप यहाँ पे चार सेल ज्वाइंट करते हैं, मतलब 12 वोल्ट यहाँ पे बनाते हैं, देखो चार सेल लगाएंगे तो इसमें 12 पॉइंट कुछ समथिंग वोल्ट आपके जो है यहाँ पे आ जाएंगे। तो उसके बाद आपको जो है इसमें सीरीज फोर होगा, देखो सीरीज फोर होगा, सीरीज फोर पे आपको सॉर्ट करना है और सीरीज एस वन से या फिर एस टू से या फिर एस थ्री से इसको जो है अनसोर्ट यहाँ पे कर देना है। मतलब ये जो पॉइंट है इसको इस तरीके से सॉर्ट कर दो, मतलब यहाँ सोल्डर लगा दो, दोनों पॉइंट को मिला दो, ठीक है। मिलते ही आपकी जो है फिर ये 12 वोल्ट के लिए कैलकुलेशन करना स्टार्ट यहाँ पे कर देगा। तो इससे ये मॉड्यूल जो है आपका काफी बढ़िया रहने वाला है। एस सिक्स भी है, एस सेवन भी है और एस एट भी है, मतलब आठ battery अगर आप इसमें लगाते हैं सीरीज में तो आपकी जो है ये सभी battery की वोल्टेज यहाँ पे पूरी की पूरी battery की वोल्टेज आपको जो है डायरेक्टली एक ही मॉड्यूल से पता चल जाएगी। अब आपको दूसरा मॉड्यूल खरीदने की जरूरत नहीं पड़ेगी। I hope आपको ये जो है क्लियर हो गया होगा। अगर अभी भी क्लियर नहीं हुआ है तो आप मुझे कमेंट कर देना, इसकी एक प्रैक्टिकल वीडियो भी बना देंगे। ये काफी छोटी वीडियो थी क्योंकि नॉर्मली सबको समझ में आ जाएगा। वैसे अगर आपको अभी भी समझ में नहीं आया या फिर कोई डाउट है तो आप मुझे कमेंट जरूर से करना। नेक्स्ट वीडियो इसी के ऊपर बनाएंगे, ठीक है। उसमें मैं आपको खुद ही प्रैक्टिकल करके दिखाऊंगा, तो वो भी छोटी सी वीडियो रहने वाली है। तो नेक्स्ट वीडियो में बता देना। चलो गाइज आज की वीडियो यहीं समाप्त करते हैं। I hope guys आपको ये वीडियो जो है काफी यूजफुल लगी होगी। यूजफुल लगे तो वीडियो को एक छोटा सा लाइक कर देना। मॉड्यूल परचेज करना है या फिर ओरिजिनल lithium battery परचेज करनी है सो हमारी वेबसाइट का लिंक मिल जाएगा, डायरेक्टली जाके वहां आप चेकआउट कर सकते हो और आपका यहाँ पे जो है ये पूरा का पूरा काम इजीली कर देगा। तो जाओ जाके परचेज करो।